हाल ही में मालदीव के निर्वाचित राष्ट्रपति के एक बयान का जवाब देते हुए भारतीय विदेश मंत्रालय ने कहा कि वह मालदीव सरकार के साथ काम करने के लिए उत्सुक है, जिसमें कहा गया था कि भारतीय सैन्य कर्मियों को द्वीप छोड़ने के लिए कहा जाएगा। माले के पूर्व मेयर श्री मुइज्जू ने द्वीप राष्ट्र में हाल ही में हुए चुनावों में निवर्तमान राष्ट्रपति सोलिह को उन्नीस हज़ार वोटों या आठ प्रतिशत के अंतर से हराया। इंडिया आउट के मुद्दे पर अभियान चलाने वाले मुइज्जू ने कहा कि वह मालदीव की संप्रभुता को प्राथमिकता देंगे। उनके अनुसार द्वीप राष्ट्र के लोग द्वीप पर भारतीय सैनिकों की उपस्थिति के पक्ष में नहीं थे। भारतीय उच्चायुक्त ने निर्वाचित राष्ट्रपति से मुलाकात की और विकास सहयोग सहित द्विपक्षीय संबंधों के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की। उन्होंने दावा किया कि भारत मालदीव साझेदारी का फोकस क्षमता निर्माण और अंतर्राष्ट्रीय अपराधों और मानवीय सहायता जैसी साझा चुनौतियों पर सहयोग करना है। ऐसे जानकारी के लिए हमारे साथ मिले रहे। पेज को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।